दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल में Diskdigger Photo Recovery app को आप कैसे यूज़ कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, डिस्क डिगर एप्लीकेशन क्या है और इस एप्लीकेशन को कैसे इस्तेमाल करें, तो आज के इस वीडियो को आप पूरा देखना। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों प्ले स्टोर से आपको Diskdigger Photo Recovery app search करना और दोस्तों इस वाली ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। इस एप्लीकेशन की 10 करोड़ प्लस डाउनलोडिंग कंप्लीट है, 3 प्लस रेटेड है, 3.6 का यहाँ पर स्टार है। तो यहाँ पर इस एप्लीकेशन की मदद से आप अपने डिलीटेड फोटोज़ वीडियोज़ को आप रिकवर कर सकते हो, वापस ला सकते हो। तो इसे कैसे यूज़ करना है, इसे डाउनलोड करने के बाद जैसे ही दोस्तों आप डिस्क डिगर एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में ओपन करोगे, ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से आपको इस ऐप का यूज़र इंटरफेस देखने को मिल जाता है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर सर्च फॉर लॉस्ट फाइल वाला ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर सर्च फॉर लॉस्ट फोटोज़ का ऑप्शन दिख रहा है, इसके बाद सर्च फॉर लॉस्ट वीडियोज़, यहाँ पर ये दो ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। अगर आपके पुराने फ़ोटोज़ वीडियोज़ आपके मोबाइल से डिलीट हो गया, उन्हें आप वापस लाना चाहते हो तो सर्च फॉर लॉस्ट फ़ोटोज़ पर क्लिक करना है। अगर आप अपने मोबाइल से डिलीट हुए वीडियोज़ को वापस लाना चाहते हो तो सर्च फॉर लॉस्ट वीडियोज़ पर क्लिक करना है। तो हम सर्च फॉर लॉस्ट फ़ोटोज़ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद परमिशन को यहाँ से आपको अलाउ करना और कुछ टाइम वेट करना। और दोस्तों आपके मोबाइल से जितनी भी पुरानी फ़ोटोज़ डिलीट हुई थी आपके मोबाइल से, वो सारी की सारी फ़ोटो रिकवर होकर के यहाँ पर आपको शो हो जाएगी और उन फ़ोटोज़ को फिर से आप अपने मोबाइल की गैलरी में ला सकते हो। कुछ टाइम आपको वेट करना है। ऊपर की ओर सेटिंग्स का भी ऑप्शन मिलता है, जहाँ से दोस्तों आप जो है पर्टिकुलर डेट चूज़ कर सकते हो। उस डेट की आपकी सारी फ़ोटोज़ आप जो है एक साल दो साल कितनी पुरानी फ़ोटो चाहते हो वो यहाँ से आप, आप कस्टमाइज़ कर सकते हो। वैसे गाइस यहाँ पर आपको होम स्क्रीन पर आपको सारी की सारी फ़ोटोज़ आपकी डिलीटेड फ़ोटोज़ यहाँ पर शो हो जाएगी। जितने भी पिछले साल यहाँ पर पिछले महीने में आपकी जितनी भी फ़ोटोज़ वीडियोज़ डिलीट हुए वो सारी की सारी यहाँ पर शो करेगी। और दोस्तों यहाँ पर आप फ़ोटो को देख सकते हो, जिस भी फ़ोटो को आपको फिर से गैलरी में लाना है उस फ़ोटो को फिर से गैलरी में आप सेव करना चाहते हो तो यहाँ से आप पर्टिकुलर फ़ोटो को आप सेलेक्ट कर सकते हो। सभी फ़ोटो को आप करना चाहते हो तो सभी फ़ोटो को भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। फिलहाल गाइस मैं यहाँ पर कुछ फ़ोटोज़ यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइस आप जिस जिस फोटो को गैलरी में फिर से लाना चाहते हो यहाँ पर अपनी फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको रिकवर का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करने के बाद आपको बीच में सेव द फाइल का ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फोल्डर चूज़ करना है, किस फोल्डर में आप इसे जो है सेव करना चाहते हो। तो यहाँ पर गाइस मैं अपने जो है फाइल मैनेजर में से एक फोल्डर यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। ऑल रिकवरी ऑप्शन दिख रहा है, इसको मैं यहाँ पर सेलेक्ट करके यूज़ दिस फोल्डर, मैंने यहाँ पर फोल्डर सेलेक्ट कर परमिशन को अलाउ करेंगे और यहाँ पर ये फोटो सेव हो चुकी है। तो इस तरीके से दोस्तों डिस्क डिगर से आप जिस भी फोटो को गैलरी में लाना चाहते हो, फिर से रिकवर करना चाहते हो तो फोटो रिकवर कर, कर सकते हो। अगर आप ऑल फोटोज़ करना चाहते हो तो यहाँ से ऑल फोटोज़ भी सेलेक्ट कर सकते हो। फिलहाल यहाँ से मैं बैक आ जाता हूँ।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो आपको जो है फोटो जिस तरीके से आप रिकवर कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि वीडियोस भी रिकवर करें तो यहाँ पर सर्च फॉर लॉस्ट वीडियोस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपकी मोबाइल से जितने भी वीडियोस डिलीटेड वीडियोस होगी वो सारी की सारी वीडियोस यहाँ पर शो करेगी। और दोस्तों जिस भी वीडियो को आपको गैलरी में फिर से सेव करना है यहाँ से आप उस वीडियो को सिलेक्ट कर सकते हो। तो फिलहाल गाइस यहाँ पर मैं वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइस जिस भी वीडियो को आपको वापस गैलरी में लाना है उस वीडियो को सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर मैं दो वीडियो को सिर्फ यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइस मैंने दो तीन वीडियो यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया। अब गाइस आपको रिकवर ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ये जो है आपको फोल्डर चूज़ करना है। तो ऑलरेडी रिकवरी मेरा ऑलरेडी फोल्डर यहाँ पर चूज़ है। हम जो है यूज़ दिस फोल्डर पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर ये परमिशन को अलाउ करके ये वीडियो आपकी इसमें जो है सेव हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो तीन वीडियो यहाँ पर हमारी सेव हो चुकी है। अब गाइस यहाँ से मैं बाहर आ जाता हूँ इस एप्लीकेशन से और दोस्तों यहाँ पर हमारी जो है वीडियो सेव हो चुकी है, फोटोज़ और वीडियो सेव हो चुकी है। फाइल मैनेजर ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर जो है उस फोल्डर को मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ। ऑल रिकवरी यहाँ पर ये फोल्डर आ चुका है और इसमें आप देख सकते हो जो फोटो मैंने जो है सेलेक्ट करी थी वो सारी फोटोज़ आ चुकी है और यहाँ पर ये तीन वीडियो मैंने चूज़ करी थी तो तीन वीडियो भी यहाँ पर रिकवर हो चुकी है। तो गाइस कुछ इस तरीके से आप disk digger photo recovery application की मदद से आप अपने मोबाइल से डिलीटेड फोटोज़ वीडियो को आप वापस ला सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा।